Hello friend, this is Rupesh, welcome my YouTube channel maths education. दोस्तों, व्यापम ने एक भर्ती विज्ञापन जारी कर दिया गया है, जो परीक्षा निर्देश जारी किया है लेखापाल एवं कनिष्ठ लेखापाल भर्ती परीक्षा 2022 की बात कर रहा हूँ मैं। देखिए, आज हम बात करने वाले हैं इसकी पूरी जानकारी के लिए कितने पदों पर भर्ती होगी, सिलेबस क्या होगी, योग्यता क्या होगी, परीक्षा की योजना क्या होगी, प्रारंभिक तिथि एवं अंतिम तिथि, पूरी जानकारी के लिए लास्ट तक जरूर देखें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो अभी से सब्सक्राइब करके रख लीजिए। आपको इस चैनल पर लेटेस्ट न्यूज या लेटेस्ट अपडेट इस वीडियो में आपको मिलती रहेगी। जो नोटिफिकेशन की घंटे है उसे ऑल पर सेट कर जरूर कर लें लेटेस्ट अपडेट के लिए। इसकी पूरी जानकारी के लिए लास्ट तक जरूर देखें। जैसे कि आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा कि छत्तीसगढ़ राज्य वन विकास निगम लिमिटेड के अंतर्गत लेखापाल एवं कनिष्ठ लेखापाल भर्ती 2022 में ऑनलाइन आवेदन करने की जो प्रारंभिक तिथि है 16 फरवरी 2022 को, यानी कि बुधवार। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की जो अंतिम तिथि है 3 मार्च 2022 को, यानी कि गुरुवार को। और जो त्रुटि सुधार होगा उसको 4 से 6 मार्च 2022 को दिया गया है। उसके बाद देखते हैं कि जो प्रवेश पत्र जारी करने के संबंध में तो 11 मार्च 2022 को, यानी कि शुक्रवार को। परीक्षा की जो संभावित तिथि माना गया है 20 मार्च 2022 को रविवार। परीक्षा का जो समय है, है ना, जो समय है यहाँ पर देखिए, परीक्षा का केंद्र प्रदेश के 5 संभागीय मुख्यालय में। अब बात करते हैं परीक्षा शुल्क की, है ना, तो सामान्य वर्ग के लिए 350 रुपये है और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 250 रुपये। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति या निःशक्त जन के लिए 200 रुपया मात्र। इसके बाद परीक्षा योजना की बात करते हैं। तो परीक्षा योजना दो चरणों में होगी। पहला चरण है जो 150 अंकों का होगा और दूसरा चरण है 50 अंकों का होगा। व्यापम द्वारा आयोजित परीक्षा प्रश्नों की संख्या 150 होगी। प्रत्येक प्रश्न पर एक अंक दिया जाएगा। कुल अंक 150 का होगा और समय 3 घंटे का। अब परीक्षा में जो वस्तु वस्तुनिष्ठ प्रकार का जो प्रश्न पत्र होगा, देखिए यहाँ पर भाग 1 में लेखा संबंधी है जो 75 प्रश्न होंगे 75 अंक का, और भाग 2 है कंप्यूटर ज्ञान संबंधी, हिंदी भाषा, अंग्रेजी भाषा, गणित, सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान, ये सब है ना, वो 75 प्रश्न होंगे, उसमें 75 अंक आपका होगा। इसके बाद देखिए, व्यापम द्वारा आयोजित परीक्षा के अंतर्गत उम्मीदवारों को प्रश्न पत्र में कम से कम 33% प्राप्त करने होंगे। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं अन्य पिछड़ा वर्ग के उम्मीदवारों के मामले में कम से कम 23% होना आवश्यक है। इसके बाद परीक्षा का पाठ्यक्रम देखने वाला है जो भाग 1 में लेखा संबंधी है और भाग 2 में कंप्यूटर ज्ञान संबंधी, जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। इसके बाद बात करने वाले हैं शैक्षणिक योग्यता की। देखिए यहाँ पर लेखापाल के लिए पद है, यहाँ पर प्रथम श्रेणी में बीकॉम उत्तीर्ण होना है और किसी भी मान्यता प्राप्त संस्था से डाटा एंट्री ऑपरेटर प्रोग्रामिंग में 1 वर्ष डिप्लोमा या प्रमाण पत्र तथा डाटा एंट्री ऑपरेटर 5000 प्रति घंटा गति होना चाहिए। अब कनिष्ठ लेखापाल के पद की बात करते हैं शैक्षणिक योग्यता की, तो मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से न्यूनतम पचास प्रतिशत अंकों के साथ बीकॉम है ना। उसके बाद हिंदी का पर्याप्त ज्ञान होना आवश्यक है और किसी भी मान्यता प्राप्त मंडल से पच्चीस शब्द प्रति मिनट गति में हिंदी मुद्रा लेखन परीक्षा उत्तीर्ण होना आवश्यक है। उसके बाद किसी भी मान्यता प्राप्त संस्था से डाटा एंट्री ऑपरेटर प्रोग्रामिंग में एक वर्षीय डिप्लोमा या प्रमाण पत्र या डाटा एंट्री ऑपरेटर में पाँच हज़ार की प्रति घंटा होना आवश्यक है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद।